हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel medicine talk में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ Mupirocin Cream या ऑइंटमेंट के बारे में। यह एक antibiotic क्रीम है जिसका उपयोग स्किन पर होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इसके कौन-कौन से पॉपुलर brand name आपको मिल जाती है, इसकी क्या स्ट्रेंथ रहती है, क्या प्राइस रहती है, इसके यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से समझेंगे, इसे कैसे आपको स्किन पर लगाना होता है और कितने दिनों तक इस क्रीम का उपयोग आप कर सकते हैं, और अंत में बताऊंगा इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट। इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर से सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, Mupirocin Cream एक antibiotic क्रीम है। यह bacteria के ग्रोथ को रोक देती है, जिस वजह से bacteria धीरे-धीरे मरने लगता है और इन्फेक्शन ठीक हो जाती है। इसके अगर पॉपुलर ब्रांड नेम्स की बात की जाए, इन्हें आप किसे किस नाम से मेडिकल स्टोर से आसानी से खरीद सकते हैं, तो इसे आप इसके सबसे पॉपुलर brand name T-Bact के नाम से आसानी से खरीद सकते हैं। इसके अलावा इसे आप सुपिरोसिन, बी bact, Mupi ointment और भी कई सारे अन्य नाम से आसानी से खरीद सकते हैं। इसके अगर प्राइस की बात की जाए तो इसकी जो फाइव एम जी की ट्यूब आती है तो हर एक ब्रांड का आपको लगभग सौ रुपये से लेकर एक सौ पैंतीस रुपये के बीच में मिल जाती है। और इसके अगर स्ट्रेंथ की बात की जाए तो इसमें Mupirocin two percent weight by weight के स्ट्रेंथ में प्रेजेंट रहती है। अब इसके यूज़ के बारे में जान लेते हैं। तो जैसा कि हमने पहले ही आपको बताया, यह एक antibiotic क्रीम है। इसका उपयोग स्किन पर होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो सबसे पहले यूज़ की अगर बात करिए इसके, तो impetigo नाम करके एक skin infection है जिसमें इसका उपयोग किया जाता है, जिसमें व्यक्ति के ज़्यादातर मुंह में, हाथ में या पाँव में घाव बन जाते हैं और घाव में दर्द और सूजन भी रहती है। तो इसके ट्रीटमेंट में भी Mupirocin Cream बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद रहता है। इसके अलावा ओपन वुंड यानी घाव या जख्म में भी इसका उपयोग किया जाता है, चाहे वो आपका घाव किसी भी प्रकार की हो, चाहे वो चोट लगने की वजह से हुई है या फिर कट हो जाने की वजह से हुई है या फिर किसी सर्जरी होने के बाद आपके घाव नहीं सूख रहे हैं या उसमें पस भर गई है, तो इन सभी परिस्थितियों में, इन सभी कंडीशन में ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा Mupirocin Cream दी जाती है। साथ ही साथ कोई बड़े सर्जरी के बाद पेशेंट काफ़ी लंबे समय तक यदि बेड रेस्ट पे रहता है, ज़्यादा चलता फिरता नहीं है, तो होता यह है कि उनके जो पीठ में है या हिप्स में या जांघ में कुछ फोड़े निकल आते हैं या फिर घाव बन जाते हैं, तो उसके ट्रीटमेंट में भी Mupirocin Cream काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। इसके अलावा Mupirocin cream diabetic wound infection में भी बहुत ही ज़्यादा उपयोग में लाया जाता है। देखिए, होता क्या है कि जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनमें यदि किसी प्रकार की चोट लग जाती है या फिर घाव बन जाती है तो वे सामान्यतः जल्दी से ठीक नहीं हो पाते हैं, तो उसके ट्रीटमेंट में भी Mupirocin Cream बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है।
इसके अलावा Mupirocin Cream का उपयोग फोड़े या फुंसियों में भी किया जाता है, क्योंकि जो फोड़े या फुंसी होते हैं वे भी bacteria की वजह से ही होते हैं और यदि उनमें बैक्टीरियल ग्रोथ होने लगे तो वे फिर घाव का रूप लेने लगते हैं। तो इसलिए फोड़े और फुंसी को ठीक करने के लिए भी Mupirocin Cream का उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ यदि कोई व्यक्ति है, उन्होंने बहुत ही ज़्यादा पुराना घाव है और उसमें पस भर गया है तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी डॉक्टर के द्वारा Mupirocin Cream पेशेंट को दी जाती है। तो यह हमने आपको Mupirocin Cream के यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से बता दिया है। अब जान लेते हैं कि Mupirocin Cream को आपको स्किन पर कैसे लगाना होता है। तो सबसे पहले आपकी जो घाव है उसको बहुत ही अच्छा से बीटाडीन लोशन से या फिर डेटॉल से साफ़ कर लेना होता है। उसके बाद अफेक्टेड एरिया पर आपको Mupirocin Cream को लगाना होता है। इसे आप सामान्यतः दिन में दो बार या तीन बार भी लगा सकते हैं और इसे यदि आप तीन से पाँच दिनों तक लगा लेते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाती है। लेकिन इस क्रीम को आपको 10 दिन से अधिक नहीं लगाना होता है, नहीं तो फिर इस क्रीम के प्रति हमारे बॉडी में रेजिस्टेंट डेवलप हो जाती है। तो यदि आपको 10 दिन यूज़ करने के बाद भी आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है, फ़ायदा नहीं मिलता है, तो इसके रिगार्डिंग अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर से मिल ले। अंत में अब इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। तो इसके जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो व्यक्ति को जिस जगह पर वे क्रीम को लगा रहे हैं उस जगह पर इरिटेशन हो सकता है, खुजली हो सकती है, स्किन रैशेस आ सकती है या फिर व्यक्ति को उस जगह पर जलन महसूस हो सकती है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स है जो कि व्यक्ति में देखा जा सकता है। यदि आपको ये या इसके अलावा कोई और साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो तुरंत इस दवा को लगाना बंद कर दे और अपने एक बार डॉक्टर से मिले ताकि इस रिगार्डिंग आपको ट्रीटमेंट दी जा सके। तो यह हमने आपको Mupirocin Cream के बारे में पूरी संपूर्ण जानकारी दे दी है। वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करके जरूर बताइएगा और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर से सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।